दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि भारतीय टीम इस साल का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीते तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, पाकिस्तान के खिलाफ खेले गए मुकाबले में भारतीय टीम को एक ऐसी शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा जिसको तो भारतीय टीम के खिलाड़ी अपने सात जन्म में भी नहीं भूलेंगे। और इसलिए अब इस हार से कुछ हद तक उभरने के लिए टीम मैनेजमेंट पूरी कोशिश करेगी कि भारतीय टीम न्यूजीलैंड के खिलाफ खेले जाने वाले मुकाबले में शानदार प्रदर्शन करे, जिसके लिए रवि शास्त्री ने भारतीय टीम की सलामी बल्लेबाजों में कुछ बड़ा बदलाव कर दिया है, जिसके बाद सभी भारतीय खिलाड़ी हैरान रह गए हैं। तो चलिए दोस्तों, बताते हैं आपको क्या बदलाव किया रवि शास्त्री ने भारतीय टीम की सलामी बल्लेबाजी में। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि एल राहुल और रोहित शर्मा में से कौन बेहतरीन सलामी बल्लेबाज है? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं, अब भारतीय टीम का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का अभियान शुरू हो चुका है, जिसमें भारतीय टीम को एक ऐसी टीम के खिलाफ हार का सामना करना पड़ा जिनके साथ भारतीय टीम की सालों से राइवलरी चलती हुई आ रही है। दोस्तों, ये टीम और कोई नहीं, पाकिस्तान की टीम है। भारत और पाकिस्तान के खिलाफ खेले गए मुकाबले में पाकिस्तान की टीम ने भारत को इतनी शर्मनाक हार दी जिसकी कल्पना तो किसी भारतीय खिलाड़ी ने अपने सपनों में भी नहीं की थी। पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय टीम का रिकॉर्ड टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में हमेशा से बड़ा ही बेहतरीन रहा है, लेकिन आखिरकार भारतीय टीम का यह रिकॉर्ड खराब किया पाकिस्तान के सिर्फ दो बल्लेबाजों ने, जिन्होंने अपने अकेले के दम पर भारतीय टीम को इतनी शर्मनाक हार दी, जिसके बाद तो अब भारतीय टीम का मनोबल पूरी तरीके से टूट चुका है। दोस्तों, बता दें कि पाकिस्तान के खिलाफ मिली हार की सबसे बड़ी वजह भारतीय टीम की सलामी बल्लेबाजी को बताया जा रहा है, क्योंकि भारतीय टीम के दोनों सलामी बल्लेबाज के एल राहुल और रोहित शर्मा ने पाकिस्तान के खिलाफ बेहद ही निराशाजनक प्रदर्शन करके दिखाया था, जिसकी वजह से भारतीय टीम को पाकिस्तान के खिलाफ इतनी शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा। इसलिए अब टीम के हेड कोच रवि शास्त्री ने यह फैसला ले लिया है कि वो न्यूजीलैंड के खिलाफ खेले जाने वाले मुकाबले में कोई गलती नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि अगर भारतीय टीम ने यह मुकाबला हारा तो उनके लिए इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में सफर काफी ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। दोस्तों, बता दें भारतीय टीम के हेड कोच रवि शास्त्री ने अब ये फैसला ले लिया है कि अगर न्यूजीलैंड के खिलाफ मुकाबला जीतना है तो टीम को पाकिस्तान के खिलाफ खेले गए मुकाबले में जो गलती हुई उनको सुधारना पड़ेगा। इसमें सबसे बड़ी गलती थी भारतीय टीम की सलामी जोड़ी, जो कि पूरी तरीके से फ्लॉप रही। इसलिए अब इस विभाग में भारतीय टीम को एक बहुत बड़ा बदलाव करना पड़ेगा। दोस्तों, बता दें न्यूजीलैंड के खिलाफ खेले जाने वाले मुकाबले में रवि शास्त्री के एल राहुल की जगह ईशान किशन को खेलने का मौका देंगे, क्योंकि ईशान किशन ने इंग्लैंड जैसी खतरनाक टीम के सामने अभ्यास मुकाबलों में इतनी शानदार बल्लेबाजी का प्रदर्शन करके दिखाया था, जिसे देखकर तो रवि शास्त्री काफी ज्यादा प्रसन्न हुए थे। इसलिए अब वो ईशान किशन जैसे ताबड़तोड़ बल्लेबाज के टैलेंट को जाया नहीं जाने देंगे और उनको भारतीय टीम के इस करो या मरो मुकाबले में खेलने का मौका जरूर देंगे। तो लेकिन दोस्तों, आप सभी को क्या लगता है, क्या के एल राहुल जैसे खिलाड़ी की जगह ईशान किशन जैसे ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करने वाले खिलाड़ी को मौका देकर रवि शास्त्री सही फैसला ले रहे हैं या नहीं? हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसी खबरों के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे यूट्यूब चैनल को।